Hello everyone, welcome back to Know Your Fiction It's me, Madhu Pandey If you are new here, then welcome जो हम लोग आज मूवी देखने वाले हैं वो लोग के बारे में देखने वाले हैं Spoilers, Alert, सब कुछ बताने वाली हूँ Ending तक explain करोंगी क्या हुआ, क्या नहीं हुआ अगर पाता है, तो as in story सुन लो नहीं, तो ये वीडियो देखने के पाद मूवी भी देखो जाते अगर स्पोईलर्स नहीं चाहिए, तो भाई पहले मूवी देख लो फिर ये वीडियो देखो 1986 का टाइम है वॉक्षिंटन का एक आईलेंड है यहाँ पे स्टोम आने वाला है तो लोग अपनी सप्लाइद eकठः कर रहे हैं क्योंकि ऐसी जगे पे जो स्टोम होते, वो moment है पानी बरसता रहता है, सब कुछ होता रहता है तो लोगों को भाई अपने सप्लाइद यकठः करनी है यहाँ पे जो एक लो है ये elderly woman है गड़िस का जो बिल्ट वगर है वो काफी अच्छा है वो कोई ही से भी ऐसा की पेचारी औरत नहीं है वो है कुछ तो बात है उसमें सप्रैस लेके और वहां पर उसे जो अदो खूरायोस है वो ब some odd लो करेकर्ट शें वो के घर में जो फैर्लू है उसको बोलती है कि रेंट दो यह लोग मिलें देम सीब्राय में है और इनोगों की डेंडियिस इन серव कि एचाई वहां पे लार्ज स्ट्रोम आने वाला है तो उसके लिए उसको सप्लाइज देने जाता है तो रास्ते में उसको एक आदमी मिलता है वो इसको लिफ्ट देता है क्योंकि इतने स्ट्रोम में बेचारस जाएगा कहां तो इसके वज़े से वो उसको लिफ्ट दे देता है और फिर क्या होता है? जिसको लिफ्ट दिया होता है, वो आदम इसको मार देता है और जाके हैना के घर की लाइट्स कट कर देता है इसी को भी लिफ्ट नहीं देना चाहिए एना के घर की लाइट्स कट कर देता है उसकी बेटी को किड्नाप कर लेता है और फिर हैना जाती है लू के पास और लू क्या करने वाली होती इससे पहले सुसाइड उसने पुरा कावार अग्रा कर रखें व tumble eggs के खुंक श्यूके दर उदर ना पड़ें और सुसाइड करने जारी होती है तब से वहा हैना पहुंच जाती है हैना बोलती है कि वी को किसी ने किड्नाप कर लिया है और फिर ये भी बताती है कि जिसने किड्नाप किया है वो उसका फादर ही है हैना लोग को बताती है कि ये जो जिसने किड्नाप किया वो कोई और नहीं, उसका फादर फिलिप है ये ग्रीन बेरेट में था, ये फॉर्मर ग्रीन बेरेट है और ये वेल ट्रेंड है, इसको कोई भी नहीं हरा सकता एना और लू, वी की तलाश में निकल गए हैं बहुत कठिन रास्ता है, तो भी चल रहे हैं और इसी में लू और हैना को कुछ लोग मिलते हैं, जो की हैना बनाती है लू को कि ये फिलिप के अंडर काम कर चुके हैं तो मतलब ये इसके फ्रेंड्स है या एक्वेंटेंस है उसको सपोर्ट कर रहे हैं इसके नापिंग में तो लू जाती है और उनको हाउसखोल्ड समान से, मतलब जो घर के समान होते हैं उनसे मार देती हैं, मडर कर देती हैं जब हैनाती बोलती है, तुम नॉर्मल नहीं हो, कोई भी नॉर्मल परसन घर के समान से किसी का मर्डर नहीं कर सकता तब लू उसको बताती है कि उसने 26 years as an CIA agent field में काम किया है एक तरह कैसे simple भाशा में हम कहें तो वो spy रही है, field में काम किया है उसने वो जो फिलिप है कुछ कार्ट छोड़ रहा है, कुछ निशानिया छोड़ रहा है पर यह जो लू है यह हैना को नहीं देती है, वो खुद रख लेती है और फिर एक जगे और उसने छोड़ा होता है कार्ड वो लू हैना को बोलती कि तुम जाके contact करो शेरिफ से क्योंकि storms बहुत है तोड़ा high hill पे चड़के contact करो वहां पर वो contact करने जाती है और इधर यह वी और फिलिप को ढूड़ने लू खुद निकल जाती है फिर फिलिप और लू की बात होती है उससे क्या पता चलता है कि फिलिप कोई और नहीं लू कहीं बेटा है और यह जो फिलिप है उसको लू के लिए grudges है क्यों क्योंकि इरान में यह लोग थे और जो लू थी वो अंडर कवर एजन्ट थी इसके बेटे को कुछ लोगों ने किड्नाप कर लिया उसने उस चीज़ के लिए कुछ किया नहीं बिकॉस क्योंकि उसका अंडर कवर फ्लो हो गया है एना उसको इसलिए चूड़ती है क्योंकि वह बहुत वॉयलेंट होता है उसके साथ बहुत बुरा भीएव करता होता है लू उसको समझाने की कोशिश करती फिलिप को बट वो नहीं मानता है लू को घायल करके चला जाता है और बोलता है कि लाइट हाउस में हैना का मतलब है और फिर वहां पे जो हैना होती है को कॉन्टेक्ट कर लेती है शारिफ से जब शारिफ यह डिटेल्स अपने उपर वालों को भेजता है अपने पोस्त से हायर लोगों को तो लोग बोलते हैं कि अब कुम्हें इसमें कुछ करने की जरूत नहीं है यह पेडरल का म लोग पहुच गए है और फिलिप को थोड़ा घायल भी कर देती है बट वह फिलिप प्रेंड इंसान है ऐसे किसी घायल होने से वह रुकने वालों में से नहीं है और यह जो दो लोग है लोगों फिलिप यह दोनों ही वारंटेड इंसान है क्यों कि C.I. को ब्लेक्मेल करने लाइक इनके पास कुछ सबूत है लू के पास इसलिए C.I. इनको ढूंड रहा है और फिलिप जो है वो तो वारंटेड इंसान है तो क्या होता है जो लाइट हाउस में काफी सारे एक्स्प्लोजिव होते है क्यों कि फिलिप का यही मोटिव होता है कि सब को मारना तो जो ल लोगों को यह लगेगा C.I. वालों को कि यही पर यह लोग थे और यह मर गए और फिर लो और फिलिप में फाइट हो जाती है फिर मतलब उसको अपर हैंड मिल जाता है लो को मतलब लू थोड़ा जीतने लगती है उससे तो वो फिलिप को हग करती है उसको सौरी बोलती है लोग अंड़ वाटर चले जाते है फईर िसे बच्छने के लिए फिर क्या होता है धना वी लू के घर मेर यह जो घर है लू का वह ऌध के नाम पर क्योंकि लो अस्याइड करने से पहले हैना के नाम पर सुसाइड लेटर ही लिख रही ती बताब यह कह रही थी कि यह जो घर है उसके बाद वो हैना और वी का होगा और लोगों को बेश ना हो बेच है रहना हो रहे वोटेवर तो यह घर यह लोग बेश देते हैं शेरिफ को वो गुडबाई बोलती है न यह लोग वहां से चले जाते हैं और वहां पर C.I. के लोग होते हैं उनसे सवाल करने के लिए हैन और वी से तो ओवेसी बात है यह लोग कोई सवाल का जवाब तो देंगे नहीं और फिर लास सीन में यह दिखाते हैं कि शिप है इस शिप में हैना वी और जैक्स जैक्स लुकडॉक यह तीनों लोग है और जैक्स कहीं उपर डेक पे बोड के अपर साइड में देखता है और फिर जो कामरा शिफ्ट होता है वो एक वोमेन को दिखाता है जो की बैनकलर से किसी को देख रही है लोगों को देख रही है उसके हाथ में वही स्कार है जो लू के हाथ में स्कार था और उसने वही कॉपर ब्रसलेट पहना है जो लू ही है, लू जिन्दा बजगी है, I guess Philip मर गया, यह चीज को clear नहीं दिखाते हैं, जिस हिसाब से वो injured था, तो I guess मर गया, यह मेरे Instagram की ID, यहां पर मैं इन सब चीजों से related काफी बाते करती हूं, काफी पोस्ट डालती हूं, तो वहां मुझे follow कर सकते हो, try to stay in connect, try to be in connect, चानल पर नए हो और वीडियो अच्छा लगा, तो वीडियो लाइक करो, साथ ही साथ चानल सब्सक्राइब करो, बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, तो जब भी मैं न्यू वीडियो डालूंगी, तो इसकोई notification तुरंद मिल जाएगी, thanks for watching, see you next time, bye bye.